आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IEX के बारे में IEX के Q1 के रिजल्ट के बारे में। उससे पहले डिस्क्लेमर नहीं पड़ा है, डिस्क्लेमर पढ़ लीजिए, डिस्क्लेमर पढ़ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, पॉज करके पढ़िएगा। ग्रुप में ज्वाइन करना है, लाइव ग्रुप में डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। बात करें IEX के Q1 के रिजल्ट की कि IEX के Q1 के रिजल्ट्स के बाद क्या हो सकता है स्टॉक में, तो अहेड ऑफ द रिजल्ट्स जैसे हम बाकी सब के लिए देते हैं, IEX के लिए क्या है लेवल्स। सबसे पहले चार्ट देखते ही आपको दिख रहा होगा, जो थोड़ा बहुत चार्ट के बारे में जानता है, बहुत ही ज़्यादा वीक चार्ट है आपको देखने को मिल रहा है। डबल टॉप फॉर्मेशन हुआ था, क्रैश हो गया है, 50 day, 100 day, 200 day moving averages के नीचे चल रहा है, डेथ क्रॉस ओवर हो चुका है, 200 डे मूविंग एवरेज ने 50 डे, 100 डे मूविंग एवरेज को कट कर दिया है, तो इसे एक डेथ क्रॉस ओवर भी कहते हैं। ओवरऑल बात करें, काउंटर वीक है, बहुत ज़्यादा वीक है, सेलिंग कंटिन्यूस हो रही है इसके अंदर। पहला रेजिस्टेंस जो आएगा वो आएगा 174, 175 के आसपास, जो इसका 50 डे मूविंग एवरेज निकल के आ रहा है। वहाँ पर क्या रिजल्ट के पहले हम लॉन्ग जा सकते हैं? देखिए सपोर्ट के आसपास तो है, अगर हम बात करें तो लॉन्ग टर्म सपोर्ट के आसपास तो काउंटर ट्रेड कर रहा है। Ahead of the result long जाने के लिए जगह भी अच्छी है, काउंटर काफ़ी ज़्यादा पिट चुका है, ओवरसोल्ड है, यहाँ से बाउंस आ भी सकता है, लेकिन मैं प्रीफर करूंगा अगर इसमें लॉन्ग जाना है, अगर इसमें आपको थोड़ा सा तेजी करनी है तो वो 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर अगर सस्टेन करे, यानी कि 175 के ऊपर अगर सस्टेन करना शुरू करे तो हम लॉन्ग जा सकते हैं, जो टारगेट होगा 189 का, तो वहाँ पे हम कॉन्फिडेंटली लॉन्ग जा सकते हैं क्योंकि वो दिखाएगा कि काउंटर में स्ट्रेंथ है। जस्ट बिकॉज ओवरसोल्ड है, जस्ट बिकॉज गिर गया है तो हम बाय कर ले नहीं, मैं वो स्ट्रैटेजी यूज़ नहीं करता हूँ। गिर गया तो बाय कर लो, बढ़ गया तो सेल कर दो। सपोर्ट नज़दीकी है, 157 के आसपास ट्रेड कर रहा है, 150 का सपोर्ट निकल के आएगा इसके अंदर। फ्रेश शॉर्टिंग और फ्रेश लॉन्ग हम करेंगे रिजल्ट के बाद। फ्रेश शॉर्ट होगा 150 के नीचे, अगर ब्रेक करता है तो फिर और 5 से 10 परसेंट की करेक्शन आ सकती है, जो कि 135 तक ये काउंटर को लेके जा सकता है। फ्रेश लॉन्ग करना है आफ्टर रिजल्ट्स आप कर सकते हो डेज का लो का स्टॉप लॉस लगा के, या कॉन्फिडेंट होकर लॉन्ग करना है, थोड़ा सा ज़्यादा एग्रेसिव लॉन्ग जाना है तो वो जाइएगा 175 के ऊपर ही। 175 के ऊपर की क्लोजिंग मिले तब आप लॉन्ग जा सकते हो। आपका टारगेट होगा 189 का, कॉन्फिडेंट टारगेट मिलेगा आपको, और फिर उसके बाद का आपका नेक्स्ट टारगेट होगा 100 डे मूविंग एवरेज का 196 का। अहेड ऑफ द रिजल्ट कुछ नहीं है, शॉर्ट तो बिल्कुल भी नहीं करना है, लॉन्ग अगर कर सकते हो, रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में है तो ही कीजिएगा, क्योंकि ब्रेक डाउन भी हो सकता है, ऑलरेडी वीक है तो और वीक भी हो सकता है। लॉन्ग अगर करना है तो प्रॉपर बहुत स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ही लॉन्ग जाइएगा, ऐसे डायरेक्ट बहुत ज़्यादा लॉन्ग मत जाइएगा, अग्रेसिव लॉन्ग तो बिल्कुल भी मत जाइएगा। बहुत कम क्वांटिटी में स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ लॉन्ग जाना है तो जा सकते हैं, लेकिन शॉर्ट नहीं करना है। शॉर्ट रिजल्ट के बाद हम देखेंगे, और लॉन्ग भी रिजल्ट के बाद अगर हम देखेंगे, अगर आपको बड़े क्वांटिटी के साथ, हैवी क्वांटिटी के साथ ट्रेड करना है तो, बाकी छोटा एक आध लॉट के साथ अगर आपको शॉर्ट जाना, लॉन्ग जाना है तो आप जा सकते हो। स्टॉप लॉस होगा आपका वन फिफ्टीज़ का, वो ब्रेक हो निकल जाइएगा बस।